आपके लेसन प्लान्स हैं उन पर ये बात ऑब्ज़र्व की गई है कि Homework पर इतना कोई ज़ोर नहीं दिया गया। तो टीचर्स को आपको पता है कि वो तो लेसन प्लान्स फॉलो करती हैं तो उनको थोड़ी सी कंफ्यूजन हो जाती है कि वो Homework बच्चों को किस तरह से दें, कितना दें, क्योंकि आप जानती हैं कि अगर Homework ना दिया जाए तो बच्चों को अक्सर औक़ात मुश्किलात फेस करनी पड़ती हैं।
जी बिल्कुल, इसमें मैं दो बातों पे ज़ोर दूँगी। पहली बात तो ये कि हमारे लेसन प्लान्स बहुत ही मुख्तलिफ़ स्कूल्स में जा रहे हैं और हर टीचर इस बात का फ़ैसला ख़ुद सबसे बेहतर तरीके से कर सकती है कि उसको अपनी क्लास को कैसा Homework देना है, क्योंकि उस वक्त टीचर क्लास में मौजूद है और उसको पता है कि जो टॉपिक उसने बच्चों को आज पढ़ाया है उसके बच्चों को कितना अच्छा वो टॉपिक समझ में आया है, बच्चों की इस टॉपिक के मामले में कहाँ स्ट्रेंथ है, कहाँ वीकनेस है, कहाँ उनको और प्रैक्टिस की ज़रूरत है। तो वो अपनी क्लास की, अपने स्टूडेंट्स की एबिलिटीज़ को, सलाहियत को देख के उनको उसके मुताबिक ख़ुद से Homework दे सकती है। इस पे टीचर जो करेगी वो हमने उसके ऊपर छोड़ दिया है कि वो जैसे Homework देना चाहे। दूसरी बात ये कि एक ही क्लास में मुख्तलिफ़ किस्म के स्टूडेंट्स होते हैं जो मुख्तलिफ़ तरह से सीखते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल हो सकता है कि एक बच्चा या बच्ची राइटिंग में कमज़ोर हो लेकिन उसकी रीडिंग बहुत अच्छी हो। कोई एक बच्ची हो सकती है जिसकी रीडिंग बहुत अच्छी हो लेकिन वो राइटिंग में थोड़ी कमज़ोर हो। तो टीचर ये भी कर सकती है कि अपनी ही एक ही क्लास में मुख्तलिफ़ बच्चों को मुख्तलिफ़ Homework दे, ये देखकर कि उनकी वीकनेस कहाँ है। तो उस वीकनेस के मुताबिक शायद एक ग्रुप ऑफ बच्चों को वो मुख्तलिफ़ Homework देगी और दूसरे ग्रुप ऑफ बच्चों को वो दूसरा Homework देगी।
मिस निगार, इस बात को क्लियर करने का बहुत बहुत thank you because I think कि टीचर्स को ये बात इस बात में थोड़ी कंफ्यूजन थी कि वो अलग अलग किस्म का Homework अलग बच्चों को दे सकती हैं या नहीं। तो मैं ये बात क्लियर करती चलूँ कि मिस निगार ने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है कि डिफरेंट लर्निंग एबिलिटीज़ के बच्चों को हम डिफरेंट तरह का Homework ज़रूर दे सकते हैं। Homework प्रोजेक्ट बेस्ड हो सकता है, राइटिंग की फॉर्म में हो सकता है, रीडिंग की फॉर्म में हो सकता है और एक टीचर बेहतर समझती है कि वो अपनी क्लास पे कितना Homework और किस बच्चे को कौन सा Homework दे।
जी बिल्कुल।
ठीक है।